नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 और 12 मई तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास और इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि इन दो दिनों में आपके जीवन से जुड़ी कई बहुत ही बड़ी चमत्कार होने वाले हैं।
दोस्तों, आपके जीवन के सारी के सारी परेशानियां से, सारे दुख तकलीफ से और कई प्रकार के कारणों से आपको सफलता मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान की कृपा अब आपके जीवन में धन दौलत से और पैसों से बढ़ोतरी होंगे। यहाँ तक देखा जाए तो आपके व्यापार में भी शुभ स्थिति होने वाले हैं। अब दोस्तों, कई क्षेत्रों से एक साथ खुशियाँ की बारिश होंगे। अब सभी ज़रूरतों को भी आप पूरा करने में समक्ष रहेंगे, सभी इच्छाओं को पूरा भी कर पाएंगे।
दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दोस्तों, आपके जीवन काल में एक देवता आपको कई सालों से साथ दे रहा है, आपकी रक्षा करते आ रहा है। इसी की वजह से आप अपने जीवन काल में सारी मुसीबतों का सामना किसी न किसी तरह से करते आ रहे हैं। और अब दोस्तों, आपका समय आ गया है कुछ कर दिखाने का, क्योंकि आपके अच्छे कर्म स्वभाव होने के कारण भगवान की परीक्षा खत्म हुई। अब आप दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की करेंगे।
और दोस्तों, आपको किन चीज़ों से बचना है, किन किन चीज़ों से फायदा होगा, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे। और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि जिंदगी मिली है तो कुछ बनकर दिखाओ, आज वक्त खराब है तो क्या हुआ, एक दिन इसे बदल कर दिखाओ। इसी के साथ हमेशा डरते रहने से अच्छा है कि एक बार खतरे का सामना किया जाए। हमेशा डरते रहने से अच्छा है कि एक बार खतरे का सामना किया जाए। इसी के साथ अपने जीवन की राह खुद चुनो, अपने जीवन की राह खुद चुनो, क्योंकि कभी सुना है कि पक्षी बैठा रहा दाने के आस में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज अपनी महत्वपूर्ण योजनाओं को क्रियान्वित करने का उचित समय है। गृह गोचर आपके पक्ष में है। अपनी क्षमता व ऊर्जा का भरपूर उपयोग करें।
आप एक नए जोश और आत्मविश्वास के साथ अपने कार्यों के प्रति समर्पित रहेंगे और सफल भी होंगे। सकारात्मक गतिविधियों तथा लोगों के संपर्क में रहने से आपके व्यक्तित्व में भी उचित निखार आएगा। किसी धार्मिक गतिविधि में भी आपका विशेष योगदान रहेगा।
आपकी बुद्धिमानी तथा पारिवारिक रवैया आपके लिए लाभदायक स्थितियां बनाएगा। सिर्फ भावनाओं की बजाय व्यवहारिक दृष्टिकोण रखें। किसी रिश्तेदार के यहाँ मांगलिक कार्य में भी शामिल होने का निमंत्रण मिल सकता है। दोस्तों, किसी पारिवारिक समस्याओं को सुलझाने में आपका प्रयास रहेगा और आप उसमें कामयाब भी रहेंगे। संतान की ओर से कोई शुभ समाचार मिलने से मन प्रसन्न रहेगा तथा मनोरंजन संबंधी प्रोग्राम भी बनेंगे। दोस्तों, आपको सकारात्मक रवैया आपको कोई भी निर्णय लेने में मदद करेगा और इसके प्रभाव से रिश्तेदारों तथा घर परिवार में भी आपके संबंध मधुर हो जाएंगे। पारिवारिक सुख सुविधा को लेकर शॉपिंग आदि में भी समय व्यतीत होगा। आज आप अपनी प्रतिभा व बौद्धिक क्षमता के बल पर कुछ ऐसा कार्य कर जाएंगे कि आप खुद ही आश्चर्यचकित रहेंगे। समाज तथा निकट संबंधियों में भी आपका सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, आज आपको ऐसी चमत्कार देखने को मिलेंगे कि आप सपने में भी नहीं सोचे होंगे। अब आपको अनेक कारणों से अनेक तरह से चमत्कारी व खुशखबरियां आपको मिलने वाली हैं। आज राजनीतिक संबंध आपको फायदा दे सकती है। जनसंपर्क का दायरा भी बढ़ेगा, जिससे आपको अपनी पहचान भी मिलेगी। दोस्तों, सामाजिक तथा सोसाइटी संबंधी गतिविधियों की तरफ से आपका रुझान बढ़ेगा, परंतु इसके साथ अपने स्वयं के कार्यों के प्रति भी जागरूक रहें और अपनी योजना को गोपनीय तरीके से क्रियान्वित करें, क्योंकि यह चमत्कार और कामयाबी देखकर आपके दुश्मन कुछ करने की कोशिश करेंगे, इसलिए दोस्तों सावधान रहें। दोस्तों, इन दिनों में आप कई बदलाव ला रहे हैं, मनचाही उपलब्धियां हासिल होगी। अब अपनी योग्यता और कार्यकुशलता से हर परिस्थिति को संभाल लेंगे। रुके हुए कामों में अब गति आएगी। सुविधाओं के साथ आध्यात्मिक उन्नति भी होगी, खास तौर से इन लोगों के लिए जिनके साथ संपर्क बढ़ेंगे। कुछ खास लोगों के साथ संपर्क बढ़ेंगे जो कि आपके तरक्की में मददगार होंगे। दोस्तों, आपके नेगेटिव की बात करें तो इस समय किसी भी तरह की यात्रा करना समय और पैसे दोनों का ही नुकसान होगा। पड़ोसियों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर कहासुनी हो सकती है, जिसका असर परिवार के सुख शांति पर भी पड़ेगा। इसलिए बेहतर है कि दूसरों की समस्याओं में ना उलझें। बच्चों के करियर को लेकर कुछ चिंता रह सकती है, परंतु धैर्य रखें, जल्दी परिस्थितियां अनुकूल हो जाएगी। वाहन अथवा प्रॉपर्टी से संबंधित लोन लेने से पहले सारी संभावनाओं पर उचित विचार कर लें। पैसों के लेन देन संबंधित कार्यों को बहुत ध्यानपूर्वक करें। इसकी वजह से घर में भी कोई गलतफहमी उत्पन्न हो सकती है। दोस्तों, व्यवसाय में आजकल मार्केट में आपकी छवि बहुत अच्छी बनी हुई है। कोई बाहरी ऑर्डर मिलने की संभावना है। काम के तरीके को उजागर न करें, जलन की भावना से कोई आपका नुकसान पहुंचा सकता है। सरकारी सेवारत लोग अवांछित लोगों के साथ मेल मिलाप न रखें।
दोस्तों, व्यावसायिक गतिविधियों पर पारिवारिक समस्याओं को हावी न होने दें। आज संपर्क सूत्रों और मार्केटिंग संबंधी कार्यों पर अधिक समय व्यतीत करें, क्योंकि इन्हीं द्वारा आपको महत्वपूर्ण ऑर्डर प्राप्त हो सकते हैं। व्यावसायिक गतिविधियों के लिए गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। समय का भरपूर सदुपयोग करें। इस समय वर्तमान गतिविधियों पर ही ध्यान रखना जरूरी है। फायदेमंद परिस्थितियां बन रही है, लेकिन मार्केट तथा मीडिया से संबंधित कार्यों में अपना समय व्यर्थ न करें।
दोस्तों, वहीं बात कर लेते हैं लव लाइफ की। घर के सदस्य आपकी परेशानियों को समझकर आपका सहयोग करेंगे, जिससे आपका मनोबल बना रहेगा। युवाओं के प्रेम संबंध सुखद और मर्यादापूर्ण रहेंगे। पति पत्नी के संबंध में प्रगाढ़ता रहेगी। पार्टनर व परिवार के साथ लॉन्ग ड्राइव पे जाना आपके तनाव को कम करेगा। घर व व्यवसाय में सामंजस्य बनाकर रखने से सुखनामा माहौल बना रहेगा। प्रेम संबंधों को मर्यादापूर्ण रखें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो काम की अधिकता की वजह से आपका स्वास्थ्य प्रभावित होगा। अपनी क्षमता के अनुसार ही कार्य करें तथा उचित आराम भी लें। गर्मी की वजह से सिर दर्द या माइग्रेन रहेगा, इसलिए गर्मी से अपना बचाव रखें। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। अपना घर का माहौल व्यवस्थित रखें। रोज सुबह योगा और व्यायाम करें, शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, घर में प्रतिदिन विष्णु सहस्त्रनाम और श्री सूक्त का पाठ करना बेहद सफल लक्ष्मी प्राप्ति का उपाय माना जाता है। वास्तव में माता लक्ष्मी विष्णु जी की पत्नी है। विष्णु सहस्त्रनाम के पाठ से वे खुश होती है। जिस घर में पाठ होता है वहाँ माता लक्ष्मी का वास होता है। जी हाँ दोस्तों, और आपके घर में खुशियों की बरसात होंगे। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग जामुनी है और भाग्यशाली अंक आठ है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।